प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के खिलाफ मालदीव के तीन मंत्रियों के बयान पर मालदीव की सरकार अब बैकफुट पे आ गई। पहले तीन मंत्रियों के खिलाफ कार्रवाई की, उनका निलंबन किया क्योंकि उन्होंने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के खिलाफ अपमानजनक टिप्पणी की थी। और अब जो खबर News18 india को मिली है, मालदीव सरकार के सूत्रों के हिसाब से, वहां के सूत्रों से जो जानकारी News18 india को मिली है, उसके मुताबिक मालदीव के राष्ट्रपति मोहम्मद मोईज्जू तुरंत भारत दौरे पर आना चाहते हैं। हालांकि मोईज्जू इस वक्त चीन के दौरे पर है और आपको बता दें कि जो जानकारी एक आई है कि पहले भी मालदीव सरकार की तरफ से भारत दौरे के लिए का प्रस्ताव आया था, लेकिन भारत ने कोई तारीख नहीं दी थी। इससे पहले यानी पिछले साल नवंबर में सत्ता संभालने के बाद मोहम्मद मोईज्जू यूएई के दौरे पर जा चुके हैं, तुर्की के दौरे पर जा चुके हैं और अभी चीन के दौरे पर हैं। लेकिन इस संकट के बीच में मालदीव सरकार से जो हमें संकेत मिले, जो जानकारी मिली है कि तुरंत भारत दौरे पर आना चाहते हैं अपने चीन के दौरे को खत्म करने के बाद, यानी पूरे विवाद के बाद जिस तरह से भारत की तरफ से, चाहे क्रिकेटरों की बात करें या फिर बॉलीवुड के बड़े स्टार्स की बात करें, सोशल मीडिया पे जिस तरह से लक्षद्वीप बनाम मालदीव का माहौल बनाया गया, उसके बाद मालदीव की सरकार बैकफुट पे आ गई और मालदीव की सरकार घुटनों के बल पे आ गई है, क्योंकि मालदीव की सरकार को पता है कि अपने पड़ोसी भारत से वो संबंध खराब नहीं कर सकते। मोईज्जू सरकार के बारे में आपको बता दें, पिछले साल मोईज्जू सरकार चुनावी अभियान में भारत विरोधी अभियान के नाम पर सत्ता में आई थी। हालांकि सिर्फ चौवन फीसदी वोट मिला था, लेकिन सत्ता में आने के बाद भी उन्होंने कुछ भारत विरोधी फैसले किए जो भारत की सरकार को नागवार गुजरा। और चीन दौरे पर जाने से पहले मोईज्जू के प्रधानमंत्री लक्षद्वीप पहुंचते हैं और वहां की टूरिज्म में जो क्षमता है उसको दिखाते हैं, स्नॉर्कलिंग करते हैं, वहां के द्वीपों को प्रधानमंत्री अपने तस्वीरों के माध्यम से दिखाते हैं। तो एक संदेश मालदीव को, हालांकि किसी भी तस्वीर में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की तरफ से मालदीव का नाम नहीं लिया गया था, लेकिन संदेश मालदीव को साफ था कि अगर मालदीव चीन के बहुत नजदीक जाएगा तो आने वाले वक्त में भारत भी अपने द्वीपों के विकास में या मालदीव के मुकाबले में जो लक्षद्वीप की खूबसूरती है उसे आगे रखने में पीछे नहीं हटेगा। आपको एक महत्वपूर्ण बात बता दें, पिछले साल अगर मालदीव सरकार के पर्यटन मंत्रालय के आंकड़ों की ही माने तो भारत से सबसे ज्यादा पर्यटक मालदीव गए थे और मालदीव के रणनीतिक सुरक्षा के लिए भी भारत से संबंध होना अच्छा है। लेकिन इस पूरे विवाद के बाद मोईज्जू गवर्नमेंट बैकफुट पे आ गई है और वो जल्द से जल्द अब भारत दौरे पर आना चाहते हैं ताकि आने वाले महीनों में, आने वाले सालों में संबंध न बिगड़े। मोईज्जू गवर्नमेंट को इस बात का अंदाजा है कि भारत विरोध के नाम पे वो अपनी सत्ता नहीं चला सकते और इस बीच वहां के विपक्ष ने भी उनके खिलाफ अविश्वास प्रस्ताव लाने की मुहिम जो है शुरू कर दी है। देखना होगा सदन में क्या कुछ होता है, लेकिन मोहम्मद मोईज्जू बड़ी मुश्किल में फंस गए हैं, चीन के दौरे पर हैं, लेकिन चीन के दौरे के बीच में ही जो संकट मालदीव को लेकर पैदा हुआ, तीनों मंत्रियों का निलंबन करना पड़ा वहां की सरकार को, तो मालदीव सरकार घुटनों पर आ गई है और उन्हें इस बात का अंदाजा हो गया है कि अगर भारत के साथ संबंध अच्छे रखने हैं तो आपको भारत से रिश्ते बेहतर करने होंगे। चीन से आप बात कीजिए, उससे कोई आपत्ति भारत को नहीं हो सकती, लेकिन भारत विरोधी अभियान अगर आप अपनाएंगे तो भारत के पास ऐसी तमाम क्षमताएं हैं कि मालदीव के मुकाबले अपने आप को खड़ा कर सके। पर्यटन के मामले मामलों की बात करें या मालदीव को सहायता देने की बात करें या मालदीव की सुरक्षा की बात करें, भारत एक महत्वपूर्ण पड़ोसी है और मालदीव को भारत अपना सबसे छोटा भाई मानता है। तो इस दृष्टि से मालदीव की सरकार को भारत में कोई विरोध ना हो, इस बात का ध्यान रखना होगा और भारत से भी संबंध बेहतर रखने होंगे।